तो कैसे है अप लोग दोस्तो धिंचक पुझा के सारे वीडियो आप डिलीट हो चुके हैं कट अप पर के कारण्ड से यह वाले कट अप नहीं है कोई दूसरा है तो चलिए देखते हैं इन सारे वीडियो का क्या हुआ दोस्तों आपको साथ पता चली गया होगा कि दिन्चक पुजा के सारे वीडियो आप यूटुब पर नहीं गा एक वीडियो को छोड़ कर वो है दिलो का स्कूटर अब सवाल आता है कि ये सारे वीडियो को डिलीड किस ने किया और क्यों किया हो सकते हैं खूद दिन्चक पुजा ने अपने सारे वीडियो को पाइबट किया और सारे यूटुबर का ये कहना है कि दिलो का स्कूटर में दिन्चक पुजा ने जो हेलमेट ना पैंग के गारी चला आया उसके वज़े से दिल्ली ट्राफिक कुलिस ने एक्सेन लिया किसी ने दिल्ली ट्राफिक कुलिस को ट्वीट करकर ये कहा कि दिन्चक पुजा बिना हेलमेट के गारी चला रहा है तो आप एक्सेन लिजिए रिप्लाइ टूइट में दिल्ली ट्राफिक पुलिस ने ये का कि आप टाइम, डेट और लोकेशन बताईए वो एक्सेल लेंगे तो दोस्तों मुझे ये नहीं लगते कि दिल्ली ट्राफिक पुलिस ने ये सारे वीडियो डिलिट किये क्योंकि वो दिलो का स्कूटर वाला वीडियो अभी तक यूटूब में मौझूद है हो सकता है रिंचाप पुजा के वीडियो पर कॉपीडाइट क्लेम आया है उससे कारण से वीडियो डिलीट या प्राइबेट हो गया है दोस्तों अगर आप लिंचाप पुजा के फेस्बूक पेज या टूटर पेज में जायेंगे तो आप देखेंगे यूटूब वीडियो का जो लिंक है अगर उसे आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा Copyright Strike के बाजे से ये सारे वीडियो Delete या Private हो गया है तो ये claim आया है Cutup Passing के बाजे से तो Cutup Passing का ये कहना है कि धिन्चेक कुझा ने जो Music पे गड़ा यूज किया है, Sound Effect यूज किया है वो सारे Cutup Passing का खुद का है तो धिन्चेक कुझा ने यूटूब चैनल पे मौजूद है मतलब Cutup Pass के साथ धिन्चेक कुझा के हमजोता हो गया हो गया उसके वज़े से ये वीडियो फिर से वापस आ गया है तो अब सावाल ये आता है बागी सारे वीडियो पे क्या करपपा आपने claim को वापस लेंगे ये तो भक्ती बताएगा तो Cutup Pass ने फिर से एक राज खाला कर दिया है कि दिन्चेक पुझा के वीडियो Cutup Pass ने क्यों डिलिर किये दोस्तों आपको क्या लगता है आप comment box पे comment कर सकते है तो आज के लिए बस इतना ही फिर्म लेंगे किसी दूसरे वीडियो पे तब तक के लिए Stay healthy, stay tuned